तो दोस्तों आप सभी का एक बार फिर UPSC Prelims Test series 2023 में स्वागत है। आज है इंडियन POLITY का टेस्ट, टेस्ट नंबर 30, और इसी के साथ जो है ये टेस्ट नंबर 3 जो है एक टेस्ट और होगा, यानी 20 क्वेश्चन की एक क्लास और होगी। उसके बाद 100 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा और 100 क्वेश्चन जब कंप्लीट हो जाता है तो हम आपको जो है प्रोवाइड करवाते हैं फुल लेंथ की जो है टेस्ट, जो टेस्ट आप दिए रहते हैं उसमें हिंदी और इंग्लिश की आपको सेपरेट एनालिसिस साथ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाता है और इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। आप यहां से स्कैन कर सकते हैं या फिर studyon IAS नाम से सर्च कर सकते हैं। और अगर आपको चैनल पसंद आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं, क्योंकि इस चैनल पर लगातार जब तक आपको UPSC Prelims हो नहीं जाता तब तक आपको लगातार डेली जो है टेस्ट मिलता रहेगा। आगे बढ़ने से पहले एक इन्फॉर्मेशन आपको और दे दें कि SECTIONAL TEST तो चल ही रहा है, उसके साथ हमने फुल टेस्ट भी चालू किया है, फुल लेंथ का भी टेस्ट चालू किया है, जिसमें पहला जो है टेस्ट अपलोड हो चुका है। प्लेलिस्ट में आपको जो है दाहिने तरफ आपको दे देंगे या फिर इस वीडियो के लास्ट में आपको मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। और पहले वीडियो में हमने इसमें हिंदी का, हिंदी के कुछ, हिंदी लैंग्वेज के क्वेश्चन डाले थे, लेकिन अब जो टेस्ट नंबर 2 होगा उसमें आपको बाइलिंगुअल मिलेगा, यानी हिंदी प्लस इंग्लिश के मिलेंगे, जैसे SECTIONAL TEST में हो रहा है। ठीक है, इसके अलावा करंट अफेयर भी हमने क्लासेस ली है एनवायरनमेंट की और POLITY की एक साल की, आप उसको भी देख सकते हैं। ठीक है, तो आपको डेली 3 बजे ये टेस्ट मिलेगा, शाम को 3 बजे आपको, आप नोटिफिकेशन अगर ऑन किए रहेंगे और टेलीग्राम से जुड़े हुए हैं तो आपको हमेशा आपको पीडीएफ classes की नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगी। ठीक है, तो चलिए बिना किसी देरी के क्लास को आगे बढ़ाते हैं। जो इन्फॉर्मेशन थी वह हम आपको दे ही चुके हैं। तो आज 61 क्वेश्चन नंबर है, इसमें क्या पूछा है, इसमें आपको जोनल काउंसिल के बारे में पूछा है और जोनल काउंसिल के संबंध में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा कथन सही है। ऑप्शन 1, जोनल काउंसिल यानी क्षेत्रीय परिषद संविधान के अनुच्छेद 263 के तहत स्थापित एक कॉन्स्टिट्यूशन यानी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। ऑप्शन 2, ये केवल विचार विमर्श और सलाहकार निकाय है। ऑप्शन 3, इन क्षेत्रों का गठन करते समय संचार के अधीन नदी सिस्टम, देश के प्राकृतिक विभाजन आदि जैसे कई कारकों को ध्यान में रखा गया है। ऑप्शन 4, क्षेत्रीय परिषद उन राज्यों के बीच सहयोग और समन्वय को बढ़ावा देते हैं जिन राज्यों के क्षेत्रीय परिषद में साझा होते हैं। तो आपको बताना है इन चारों में से जोनल काउंसिल के बारे में कौन सा कथन सही है। तो चलिए सबसे पहले हम एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो एक्सप्लेनेशन की बात करें तो सभी जो जोनल काउंसिल होती हैं, क्षेत्रीय परिषद होती हैं, संसद के एक अधिनियम द्वारा स्थापित की जाती हैं, यानी एक वैधानिक निकाय है। ठीक है, तो इस प्रकार जो है ये संवैधानिक निकाय है नहीं है। ठीक है, यानी एक वैधानिक निकाय है। जब इसे संसद के, अ, एक अधिनियम द्वारा स्थापित की गई है तो वो एक क्या है, वैधानिक निकाय है, ठीक है। और ये संविधान के दो सौ तिरसठ में उल्लेखित नहीं है, ठीक है। आगे इसकी व्याख्या देखेंगे, लेकिन अभी आपको दिमाग में बैठाना है इसको, ये गलत ऑप्शन है, ठीक है। और ये क्या करती है इसमें देखेंगे, लेकिन इकलौते जो अधिनियम से नहीं है, यानी उत्तर और मध्य पूर्वी पश्चिमी और दक्षिणी क्षेत्रीय जो काउंसिल है उनका जो है राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन द्वारा स्थापित की गई है, जबकि उत्तर पूर्वी परिषद की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में उत्तर पूर्वी परिषद अधिनियम द्वारा की गई है, ठीक है। यानी कुल मिलाकर ये वैधानिक निकाय है, कॉन्स्टिट्यूशन जो है संवैधानिक निकाय नहीं है, ठीक है। ऑप्शन दो की बात करें तो ऑप्शन दो जो है सही है, यानी ये उनके जो निर्णय होते हैं जनरल काउंसिल के वो बाध्यकारी नहीं होते हैं, वो केवल विचार विमर्श करने वाले और सलाहकार निकाय होते हैं। अगर ऑप्शन एक आपको गलत हो गया, आप अगर एलिमिनेशन मेथड से करना हो तो भी आप इस क्वेश्चन को सही कर सकते हैं। देखिए ऑप्शन ए में एक है, ऑप्शन सी में एक है, ऑप्शन डी में एक है, तो फटाफट इसको एलिमिनेट कर दीजिए। तो आपका आपके पास बचा कौन, आपके पास बचा ऑप्शन बी, यानी जो है ऑप्शन बी इसमें जो है जनरल काउंसिल के बारे में सही है। तो ध्यान रखना है एग्जाम में, एग्जाम में आपको ज़रूरी नहीं सारे ऑप्शन आपको पता हो, आपको दो ऑप्शन पता हो सकते हैं, एक ऑप्शन पता हो सकते हैं, या फिर तीन ऑप्शन पता हो सकते हैं चार में से। तो आपको एलिमिनेशन मेथड से भी क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, क्योंकि यूपीएससी का सिलेबस इतना ब्रॉड है, आपको क्वेश्चन कहाँ से पूछ लेगा आपको कुछ नहीं पता, तो एलिमिनेशन मेथड से आपको सहारा लेना ही पड़ेगा, ठीक है। सिर्फ आपको ये नहीं कि आ, सारे ऑप्शन देख के ही हम जो है आंसर क्लिक करेंगे, ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप एलिमिनेशन मेथड से आंसर सही करिए बेझिझक। हाँ, लेकिन उसमें आपको ये रहे कि वो ऑप्शन जो है थोड़ा बहुत पता रहे, कौन एक आध दो ऑप्शन आपको पता रहे, अगर उसमें ऑप्शन बन रहा है एलिमिनेशन का तो ही सॉल्व होगा, ये ये बात दिमाग में रखनी है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू की बात करें, ऑप्शन है कि जब भारत के किसी भी हिस्से में माल की कमी होती है तो संसद एक राज्य से दूसरे दूसरे के ऊपर वरीयता दे सकती है। ऑप्शन दो, राष्ट्रपति की पूर्व मंजूरी के बिना राज्य विधानमंडल द्वारा व्यापार वाणिज्य मेल जोल की स्वतंत्रता पर उचित प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। ऑप्शन तीन, राज्य विधायिका जनहित में व्यापार वाणिज्य मेल जोल पर प्रतिबंध लगा सकते। कौन सा कथन सही है आपको, ठीक है, बताना इसमें। अगर ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन एक में संसद भारत के किसी भी हिस्से में माल की कमी के मामले को छोड़कर दूसरे राज्य को वरीयता नहीं दे सकती, ठीक है। तो इस प्रकार देखेंगे, यानी इसमें जब लिखा है जब भारत के किसी भी हिस्से में माल की कमी होती है तो संसद राज्य को एक दूसरे पर वरीयता दे सकती है, लेकिन हमने क्या बताया, संसद भारत के किसी भी हिस्से में माल की कमी के मामले को छोड़कर दूसरे राज्य को वरीयता नहीं दे सकती, ठीक है। ऑप्शन दो की बात कर लेते हैं, ऑप्शन दो जो है गलत है, ठीक है। और राज्य विधायिका उस राज्य के साथ या राज्य के भीतर व्यापार वाणिज्य मेलजोल पर उचित प्रतिबंध लगा सकती है, लेकिन इस उद्देश्य के लिए एक विधेयक राष्ट्रपति की पूर्व मंजूरी के साथ ही विधायिका में पेश किया जा सकता है। ठीक है, ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन जो है सही है, यानी राज्य विधायिका जनहित में राज्य के साथ या राज्य के भीतर व्यापार वाणिज्य और मेल जोल पर उचित प्रतिबंध लगा सकती है। यानी अगर देखेंगे इसमें जो है पूछा है सही, ऑप्शन दो अगर गलत है तो ऑप्शन दो गलत है तो जहाँ जहाँ दो हो उसको एलिमिनेट कर दीजिए, ऑप्शन तीन सही है, ठीक है, और ऑप्शन एक सही है, तो इसमें जो है कौन सा सही होगा, सबसे उचित ऑप्शन ऑप्शन सी है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री की बता, सिक्सटी थ्री की बात करें, सिक्सटी थ्री में क्या पूछा है, भारत के किसी भी हिस्से में सिविल अदालतों के अंतिम निर्णय और आदेशों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ठीक है, आपको बताना कौन सा कथन सही है। ऑप्शन एक, दीवानी न्यायालयों के अंतिम निर्णय और आदेशों को भारत में कहीं भी निर्णय पर मुकदमे, नए मुकदमे के साथ निष्पादित किया जा सकता है। ठीक है, ऑप्शन दो की बात करें, केवल सिविल न्यायालय के निर्णयों को भारत में कहीं भी निष्पादित किया जा सकता है, ना कि आपराधिक न्यायालय के निर्णयों को। ऑप्शन तीन की बात करें, किसी भी राज्य की अदालत को किसी दीवानी निर्णय पर अमल करने के लिए एक दूसरे राज्य के दंड कानूनों को लागू करने के लिए आवश्यकता नहीं होती। ऑप्शन चार, उच्च न्यायालय के दीवानी निर्णय के अधिकार क्षेत्र तक सीमित है और भारत में कहीं भी निष्पादित नहीं किए जा सकते। तो आपको इन चारों कथनों में बताना है कौन सा कथन सही है, किस मामले में भारत के किसी भी हिस्से में सिविल अदालतों के अंतिम निर्णय और आदेशों के संदर्भ में आपसे पूछा है। तो चलिए, अगर ऑप्शन ए की बात करें तो ऑप्शन एक बिल्कुल गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि दीवानी न्यायालयों में अंतिम निर्णय और आदेशों के निर्णय पर बिना किसी नए मुकदमे के भारत में कहीं भी निष्पादित किया जा सकता है। दूसरे शब्दों में कहें तो अगर आपको इससे ना समझ में आ रहा हो तो एक राज्य की अदालत को दूसरे राज्य के दंड कानूनों को लागू करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, ऑप्शन एक गलत होगा, जहां जहां एक हो उसको एलिमिनेट कर दीजिए, यानी ऑप्शन ए और डी जो है एलिमिनेट, बचा कौन सा, बी और जो है सी। अब देखते हैं ऑप्शन दो। ऑप्शन दो में पूछा जो उपरोक्त नियम आपराधिक निर्णय पर नहीं केवल सिविल निर्णय पर लागू होते हैं, इसलिए केवल दीवानी अदालत के फैसले पर ही भारत के भीतर कहीं भी निष्पादन योग्य है। ये ध्यान रखना है, यानी जो है सिविल अदालतों में जो आपराधिक मामले होंगे उस पर नहीं होगा, बल्कि क्या होगा, वो सिविल आ, मामला होगा, यानी दीवानी अदालत के फैसले पर जो सिविल मामला होगा उस पर निष्पादन योग्य है, ना कि आपराधिक मामले में। ठीक है, तो इस प्रकार ऑप्शन दो सही है, यानी ऑप्शन दो जहां होगा वो सही होगा, यानी ऑप्शन सी में देखिए दो नहीं है, इसको एलिमिनेट कर दीजिए, यानी ऑप्शन बी इसमें सही है। ठीक है, यानी ऑप्शन चार भी गलत है, दो और तीन सही है। और चार क्यों गलत है? केवल उच्च न्यायालय ही नहीं किसी भी न्यायालय का दीवानी निर्णय उसके अधिकार क्षेत्र तक सीमित नहीं है और इन्हें भारत में कहीं भी निष्पादित नहीं, इनमें इन्हें जो है कहीं भी निष्पादित किया जाता है भारत के पूरे क्षेत्र में। ठीक है, तो चार जो है इसलिए गलत है। यहाँ पर लिखा है निष्पादित नहीं किया जा सकता, जबकि निष्पादित किया जा सकता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, एलिमिनेशन मेथड बेझिझक आपको यूज करना है अगर आंसर मेल खा रहे हैं ऑप्शन से, तभी आपका जो है बेड़ा पार होगा। पूर्ण विश्वास और क्रेडिट खंड के संदर्भ में निम्नलिखित में कथनों में पर विचार करें, कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक, पूर्ण विश्वास और क्रेडिट खंड का उपयोग इस संभावना को दूर करने के लिए किया जा सकता है कि एक राज्य के कृत्यों और अभिलेखों को दूसरे राज्य में मान्यता नहीं दी जा सकती। ऑप्शन दो, राज्य विधानमंडल के पास उन शर्तों के बारे में कानून बनाने का अधिकार है जिनके तहत अधिनियमों और अभिलेखों को सिद्ध किया जा सकता है और उनका प्रभाव पूरे भारत में निर्धारित किया जा सकता है। आपको बताना है कौन सा कथन जो है सही है। पूर्ण विश्वास क्रेडिट यानी फुल फेथ क्रेडिट के बारे में बात करना है। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन आपको दे देते हैं। अगर बात करें, चूंकि प्रत्येक राज्य का क्षेत्राधिकार अपने क्षेत्र तक सीमित होता है, ठीक है, इसलिए हो सकता है कि एक राज्य के अधिनियमों और अभिलेखों को दूसरे राज्य में मान्यता देने से इनकार कर दिया गया हो, ठीक है। इसलिए संविधान में यह प्रावधान है कि संघ यानी सेंट्रल गवर्नमेंट और प्रत्येक राज्य के सार्वजनिक कृत्यों और अभिलेखों और न्यायिक कार्यवाही को भारत के पूरे क्षेत्र में पूर्ण विश्वास और श्रेय दिया जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार ऑप्शन एक सही है, ठीक है। ऑप्शन एक जहाँ जहाँ होगा वो सही होगा। देखिए इसमें ऑप्शन बी में एक नहीं है तो ये एलिमिनेट हो जाएगा। अब एक सही है तो ऑप्शन डी ऑलरेडी एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है। अब बात करें ऑप्शन दो की, तो ऑप्शन दो जो है गलत है। गलत कैसे है? उन शर्तों के विषय में कानून बनाने की शक्ति संसद के पास है, ना कि राज्य विधायिका के पास, ठीक है, ठीक है। तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन सी जो है सही होगा। क्वेश्चन नंबर 65, एक बात ध्यान रखिएगा, यूपीएससी में अगर कोई ट्रिक बता रहा है कोई, जैसे ये हम जो ट्रिक बता रहे हैं कि ये ट्रिक नहीं है, ये आपकी समझ के ऊपर है कि आप क्वेश्चन को कैसे सॉल्व कर रहे हैं यूपीएससी में। आप एग्जाम हॉल में बैठे हैं, आपने कितना पढ़ा है वो सब भूल जाता है एग्जाम हॉल में। बस आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड कहता कैसा है आप एग्जाम हॉल में, वो आपका मायने रखता है। बाकी और जो यूट्यूब पर आप जाते होंगे ये ट्रिक, ये इनसे ऑप्शन सी जो है अक्सर सही होता है, ऑप्शन ए जो है अक्सर गलत होता है, ऑप्शन ये फलाना ढिकाना, तो ये सब बकवास है, ठीक है। आपका एग्जाम में प्रेजेंस ऑफ माइंड कैसा है ये आपको ये आपका मैटर करता है, लक मैटर करता है, आपने कितना अच्छे तरीके से पढ़ा है ये मैटर करता है, ठीक है। और आपने कितना बैक ईयर क्वेश्चन को सॉल्व किया है, कितना मॉक टेस्ट दिया है, ये मैटर करता है। बाकी कोई ज़रूरी नहीं है कि यही ऑप्शन एग्जाम में ज़्यादा सही होता है, ठीक है। आप यूपीएससी को जो है back year question paper solve करके समझ सकते हैं, बाकी और किसी तरीके से समझ नहीं सकते।
उसके जो क्वेश्चन आने हैं यानी आने की संभावना है किस क्षेत्र से कब पूछ लेगा कोई पता नहीं, ठीक है। बहरहाल देखते हैं क्वेश्चन नंबर 65। 65 में दिया है, लिस्ट फर्स्ट दिया गया है, लिस्ट सेकंड दिया गया है। इसमें पूछा है सार्वजनिक अधिनियम, इसमें आपको मिलान करना है। सार्वजनिक रिकॉर्ड अधिनियम, आपराधिक अदालतों के फैसले, सिविल अदालतों के फैसले। आपको बताना है A B C, A B C D का इन पांचों में से कौन कौन से मिलान आपको सही है, मिलान करना है आपको जी कोड का प्रयोग करके। तो अगर बात करें ऑप्शन ए की, सार्वजनिक जो बात कर रहा है यानी विकल्प ए है वो किसके साथ मेल खाता है, ऑप्शन सी के, यानी सार्वजनिक अधिनियम किसके साथ, विधायिका और कार्यपालिका दोनों के साथ, यानी सार्वजनिक कृत्यों में सरकार के विधायी और कार्यकारी दोनों कार्य शामिल होते हैं। इस प्रकार देखेंगे ऑप्शन ए का किससे किसके साथ मेल है, ऑप्शन तीन के साथ। इसके अलावा ऑप्शन बी की बात करें तो ऑप्शन बी का सार्वजनिक रिकॉर्ड सरकारी पुस्तक लोक सेवकों द्वारा बनाया गया रजिस्टर्ड, ये इससे मेल खाता है। यानी सार्वजनिक रिकॉर्ड में कोई भी आधिकारिक पुस्तक रजिस्टर्ड किसी लोक सेवकों द्वारा अपने आधिकारिक कर्तव्यों के निर्वहन में बनाए गए रिकॉर्ड शामिल होते हैं। ऑप्शन सी की बात करें, ऑप्शन सी से चार ऑप्शन मेल खाता है, यानी आपराधिक अदालतों के फैसले जो भारत में कहीं भी निष्पादित नहीं किया जा सकता है, ठीक है। अभी आपको हमने बताया आपराधिक अदालतें को भारत में कहीं भी निष्पादित नहीं किया जा सकता, इसकी चर्चा हमने पहले ही क्वेश्चन में कर ली थी, पहले या दूसरे क्वेश्चन 62 में शायद था। ऑप्शन डी की बात करें तो ऑप्शन डी में आ, सिविल अदालतों के फैसले जो है इसका जो है मेल जो है ऑप्शन दो के साथ है। यानी अगर तो आप देखेंगे कोड का प्रयोग करके तो इसमें ऑप्शन ए जो है कोड सुमेलित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 66 की बात करते हैं। 66 में क्या है, भारत में भारत में संसद संसद राज्य क्षेत्र में कानून कब बना सकता है, कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक, जब राज्यसभा उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों का दो तिहाई बहुमत से एक प्रस्ताव पारित करती है। ऑप्शन दो, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान। ऑप्शन तीन, जब दो या दो से अधिक राज्य संसद से अनुरोध करते हैं। तो आपको बताना है कि भारत में संसद जो है राज्य क्षेत्र पर कानून कब बना सकती है। ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन एक बिल्कुल सही है, यानी जब जो है यदि राज्यसभा यह घोषणा कर दे कि राष्ट्रीय हित में यह आवश्यक है कि संसद को राज्य सूची के मामले पर कानून बनाना चाहिए, तब इस तरह के किसी भी प्रस्ताव को उपस्थित सदस्यों के दो तिहाई का समर्थन मिलना चाहिए। यह प्रस्ताव एक वर्ष तक प्रभावी रहेगा, ठीक है। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो भी सही है, यानी राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान। तो अगर एक और दो सही है तो इसमें सही उत्तर पूछा है तो देखिए एक और दो आपको पहले ऑप्शन में ही मिल गया, ठीक है, यानी बी सी डी दोनों गलत है, ठीक है, यानी आपको सही कोड इसी मिल रहा है, यानी इसका मतलब अगर बात करें तो ऑप्शन तीन गलत है।
एक second, sorry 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 sorry, option तीन में क्या दिया है, जब दो या दो से अधिक राज्य और संसद से अनुरोध करता है, ये भी बात बिल्कुल सही है, मैंने तीसरा ऑप्शन देखा नहीं। तो इस प्रकार देखेंगे इसमें एक और तीन, एक दो तीन तीनों सही है, यानी एक दो तीन, यानी ऑप्शन डी इसमें सही है। अगर अगर बात करें दो या दो से अधिक राज्यों वाली बात जो की, की गई है, ये संविधान के आ, आर्टिकल जो है दो सौ बावन में लिखा गया है। इसके तहत जब दो या दो से अधिक राज्यों की विधायिका संसद संसद से राज्य सूची के मामले पर एकजुट होने का अनुरोध करते हैं तो एक प्रस्ताव पारित करती है, तो संसद उस मामले को विनियमित करने के लिए कानून बना सकती है। ठीक है, तो इस प्रकार इसका उल्लेख जो है आर्टिकल दो सौ बावन में किया गया है। तो इस प्रकार एक दो के साथ तीन भी सही है, जब दो या दो से अधिक राज्य संसद से अनुरोध करें, अनुच्छेद दो सौ बावन में ये वर्णित है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, 67 में इसमें फिर पूछा है जोनल काउंसिल के संबंध में कौन सा ऑप्शन गलत है। ऑप्शन एक, यह एक वैधानिक निकाय है, इसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री करते हैं। ऑप्शन तीन, वर्तमान में भारत में चार जोनल काउंसिल है। तो अभी मैंने जैसा कि बताया यह एक जो है संवैधानिक नहीं बल्कि क्या है, वैधानिक निकाय है, तो ये सही हो जाएगा, यानी एक जहां होगा वो ऑप्शन जो है नहीं होगा क्योंकि इसमें गलत पूछा है ना। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो गलत है, यानी इसकी अध्यक्षता अगर बात करें तो केंद्र सरकार के गृह मंत्री और क्षेत्र के सभी राज्य के जो है मुख्यमंत्री इसके सदस्य होते हैं, यानी जो अध्यक्ष होता है वो होम मिनिस्टर होता है। ठीक है, इसके अलावा जोनल काउंसिल के बारे में एक इन्फॉर्मेशन और और दे दें, वे संसद के अधिनियम यानी राज्य पुनर्गठन एक्ट जो है 1956 द्वारा स्थापित किया गया है। ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन बिल्कुल गलत है, भारत में चार जोनल काउंसिल पर ये गलत है। ठीक है, देश में जो है पांच जो है जोनल काउंसिल है, एक तो नॉर्थ हो जाएगा, दूसरा मिडिल और तीसरा जो है ईस्टर्न और चौथा वेस्टर्न और एक है दक्षिणी में विभाजित किया गया है। और तो इन जो है भारत को पांच क्षेत्रों में विभाजित किया गया, ये पांच क्षेत्र हो गए। इसके अलावा अगर बात करें जोनल काउंसिल की तो उत्तर पूर्वी परिषद जो है उन्नीस सौ इकहत्तर द्वारा स्थापित किया गया है। ठीक है, तो इस प्रकार जो है इसमें ऑप्शन तीन जो है गलत है, तो ऑप्शन तीन गलत है, दो गलत है, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। इसके अलावा आपको एक इन्फॉर्मेशन और दे दें कि प्रत्येक क्षेत्र के लिए एक क्षेत्रीय परिषद का प्रदान की गई। जैसे हमने बताया उत्तर, मध्य, पूर्व, पश्चिम, दक्षिणी, तो हर क्षेत्र के लिए एक क्षेत्रीय परिषद प्रदान की गई। इन क्षेत्रों को बनाते समय कई कारकों को ध्यान में रखा गया था। जैसे बात करें प्राकृतिक विभाजन, देश की नदी सिस्टम, संचार के साधन, सांस्कृतिक और भाषाई आत्मीयता, आर्थिक विकास, सुरक्षा, कानून व्यवस्था की आवश्यकताएं। ठीक है, और इसके अलावा अगर बात करें तो हमने बताया था उत्तर, मध्य, पूर्वी, पश्चिमी, दक्षिणी। जिसके अलावा अभी चर्चा की एक और जोनल काउंसिल है, उत्तर पूर्वी काउंसिल, जो उत्तर पूर्वी काउंसिल एक्ट उन्नीस सौ इकहत्तर द्वारा बनाई की गई। तो कुल मिलाकर कितना हो गया, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 68 के। 68 में क्या पूछा है, नीचे दिए गए निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन जो है गलत है। ऑप्शन एक, राज्यसभा के सदस्यों के कार्यकाल का संविधान में उल्लेख नहीं है। ऑप्शन दो, भारत में लोकसभा और राज्य विधानसभा में एंग्लो इंडियन के लिए सीटों का आरक्षण समाप्त कर दिया गया है। ऑप्शन तीन, भारत के संविधान ने लोकसभा के चुनाव के मामले में अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली को अपनाया गया है, ठीक है। ऑप्शन ए की बात करें, ऑप्शन एक बिल्कुल सही है, यानी जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपुल एक्ट है उन्नीस सौ इक्यावन के अनुसार राज्य के राज्यसभा के सदस्यों का पद का कार्यकाल छः वर्ष का होगा और संविधान में राज्यसभा के सदस्यों का पद का कार्यकाल निश्चित नहीं किया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार ऑप्शन एक अगर सही है तो ऑप्शन एक जहां होगा वो तो ऑप्शन सही नहीं होगा, ठीक है, ए और सी एलिमिनेट हो गया। ऑप्शन दो की बात करें तो ऑप्शन दो भी सही है। भारत की संसद राज्य विधानसभाओं में एंग्लो इंडियन हेतु आरक्षित सीटें जो को एक सौ चारवें संविधान अमेंडमेंट द्वारा हटा दिया गया, ठीक है। और ये संशोधन कब हुआ था, 2019 में। तो इस प्रकार जो है बचा तीन, तीन गलत है। यानी भारत में संविधान के राज्यसभा के चुनाव के मामले में अनुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली को अपनाया गया, जबकि लोकसभा में चुनाव के मामले में क्षेत्रीय प्रतिनिधित्व सिस्टम को अपनाया गया है। तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन बी जो है सही है। क्वेश्चन नंबर 67 की बात करते हैं, सिक्सटी सेवन सॉरी सिक्सटी नाइन की बात करते हैं। इसमें पूछा है लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन यानी रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपुल एक्ट 1951 में निहरता, ठीक है, के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यानी with the reference of disqualification in the representation of people act 1951 consider the following statement, ठीक है। तो डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में आपको बता, बताना है इन तीनों में से कौन सा कथन सही। ऑप्शन एक, संघ या राज्य सरकार के अधीन लाभ का कोई पद धारण करना। ऑप्शन दो, व्यक्ति को किसी ऐसे अपराध के लिए दोषी नहीं ठहराया जाना चाहिए जिसके परिणामस्वरूप दो या दो से अधिक वर्ष का कैद हो, ठीक है। यही मामला चल रहा है राहुल गांधी वाले में। तो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपुल एक्ट 1951 ये बहुत ज़्यादा हर साल चर्चा में रहे। ये राहुल गांधी का मामला कोई ऐसा नया मामला नहीं है, हर साल जो है ये विवाद में रहता ही है। इससे रिलेटेड जो है आपको क्वेश्चन मिल ही जाएंगे। ऑप्शन तीन की बात, संसद सदस्य की अयोग्यता का संबंध निर्णय लेने का अंतिम अधिकार लोकसभा अध्यक्ष के पास है। तो ये ध्यान रखना है कि डिस्क्वालिफिकेशन जो होता है सदस्य का, ये इसका जो है प्रोविज़न कहाँ किया गया है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपुल एक्ट 1951 में। बाकी एक्सप्लेनेशन देखते हैं, हम आपको बताते हैं। अगर ऑप्शन ए की बात करें तो संघ या राज्य सरकार के तहत लाभ का कोई पद धारण करना संविधान के तहत अयोग्यता नहीं है।
अयोग्यता है, सॉरी स्लिप ऑफ टंग हो गया, ठीक है, अयोग्यता है, ना कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के तहत। तो इस प्रकार देखेंगे ये इसलिए गलत है क्योंकि ये रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 में जो है ये नहीं लिखा गया, बल्कि यह संघ या राज्य सरकार के तहत लाभ का पद कोई पद धारण करना संविधान के तहत अयोग्यता है, ये ध्यान रखना है। ये रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में नहीं बल्कि संविधान में ये बात कही गई है। ऑप्शन अगर एक गलत हो गया, एक जहां हो उसको एलिमिनेट कर दीजिए। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो बिल्कुल सही है। आरपीए एक्ट यानी रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 सांसदों और विधायकों की अयोग्यता के लिए कुछ नियम निर्धारित करता है। अधिनियम की धारा आठ, अधिनियम की धारा आठ तीन में कहा गया है, यदि किसी सांसद या विधायक को किसी अन्य अपराध के लिए दोषी ठहराया जाता है और दो साल या उससे अधिक के लिए जेल भेजा जाता है तो वह रिहाई के समय से छः साल के लिए अयोग्य हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार ये बात सही। ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन गलत है, यानी रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के तहत संसद सदस्य की अयोग्यता के संबंध में निर्णय लेने के अंतिम अधिकार राष्ट्रपति के अधीन है, ना कि लोकसभा अध्यक्ष के पास। तो इस प्रकार जो है इसमें कौन सा सही है, यानी ऑप्शन बी सही है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी की बात करें, भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची के संबंध में आपको बताना है कौन सा कथन सही है। ऑप्शन एक, इस अनुसूची के तहत दल बदल विरोधी कानून का उल्लेख किया गया है। ऑप्शन दो, इसमें मनोनीत सदस्य सदन में अपना स्थान ग्रहण करने की तिथि से छः माह की समाप्ति के बाद के बिना किसी अयोग्यता के किसी भी राजनीतिक दल में शामिल हो सकते हैं। ऑप्शन तीन, अंतिम निर्णय केंद्र में राष्ट्रपति और राज्य विधायिका में राज्यपाल द्वारा दिया जाता है। ऑप्शन फोर, अंतिम निर्णय न्यायिक समीक्षा हो सकती है। तो आपको बताना है कि दसवीं अनुसूची में के संबंध में इन चारों कथनों में कौन सा कथन सही है। अगर ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन एक बिल्कुल सही है कि दसवीं अनुसूची में के तहत दल बदल विरोधी कानून का उल्लेख किया गया है, ये ध्यान रखना है। ठीक है, ऑप्शन एक सही हो गया तो ऑप्शन एक जहाँ जहाँ होगा वो ऑप्शन सही होगा। एक इसमें ऑप्शन डी मेंशन नहीं किया गया है, उसमें एक दो तीन चार, ठीक है, तो जहाँ जहाँ ऑप्शन एक होगा तो इसमें सही बताना है वो ऑप्शन सही होगा। देखिए ऑप्शन बी में एक नहीं है, इसको एलिमिनेट कर दिया। ऑप्शन सी में देखिए एक नहीं है, वो एलिमिनेट कर दीजिए। ऑप्शन दो की बात करें तो ऑप्शन दो की बात करें तो ऑप्शन दो जो है गलत है, यानी मनोनीत सदस्य, इसमें कीवर्ड क्या है, मनोनीत सदस्य सदन में अपना स्थान ग्रहण करने की तारीख से छः महीने के भीतर बिना किसी अयोग्यता के किसी भी राजनीतिक दल में शामिल हो सकता है। ठीक है, तो ये ऑप्शन दो गलत हो जाएगा। ऑप्शन दो जहां होगा एलिमिनेट कर दीजिए, यानी ऑप्शन डी इसमें सही है। ऑप्शन तीन जो है सही है, ऑप्शन तीन सॉरी ऑप्शन तीन जो है एक सेकंड रुकिएगा, इसको हम थोड़ा करेक्ट कर दें। तो दसवीं अनुसूची में के तहत अयोग्यता का प्रश्न लोकसभा और राज्यसभा के अध्यक्ष के मामले में अध्यक्ष द्वारा तय किया जाता है, ठीक है, दसवीं अनुसूची के मामले में। अंतिम निर्णय इसमें दिया गया केंद्र में राष्ट्रपति और राज्य विधायिका में किसके द्वारा, राज्यपाल द्वारा निर्णय किया जाता है। तो इसमें जो है ऑप्शन तीन जो है गलत है। एक सेकंड मैं इसको सही कर देता हूँ। तो इसमें ऑप्शन जो करेक्ट होगा ऑप्शन एक सही हो जाएगा, ऑप्शन दो जो है गलत हो जाएगा और ऑप्शन तीन भी गलत है। इसमें रा-, राष्ट्रपति और राज्यपाल के बाद के, जबकि दसवीं अनुसूची में दल बदल विरोधी कानून के संबंध में लोकसभा और राज्यसभा के अध्यक्ष के द्वारा तय किया जाता है। ऑप्शन फोर की बात करें तो ऑप्शन फोर सही है, यानी अगर बात करें उन्नीस सौ बानवे में सर्वोच्च न्यायालय इस संबंध में अध्यक्ष या अध्यक्ष या अध्यक्ष का जो निर्णय के न्यायिक समीक्षा के अधीन जो है माना गया है। तो इस प्रकार इसमें कौन कौन सा ऑप्शन सही है, एक और चार। तो एक और चार कहीं ऑप्शन है नहीं, ऑप्शन डी में होगा एक और चार, ठीक है, तो ऑप्शन डी इसमें सही होगा, ठीक है, इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा। अभी मैंने बताया था कि अगर दल बदल विरोधी कानून के मामले में होगा तो अध्यक्ष निर्णय करेगा, और इसके अलावा अभी मैंने बताया था कि जो है अंतिम निर्णय जब होगा रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपुल एक्ट लाभ के प्रद के बारे में होगा तो उसकी अयोग्यता का निर्धारण जो होगा उस संबंध में अंतिम निर्णय राष्ट्रपति के अधीन है, ना कि लोकसभा के अध्यक्ष के। तो इस प्रकार देखेंगे इसमें ऑप्शन डी जो है कुल मिलाकर सही है। अब बात करें क्वेश्चन नंबर 71 की, व्हिप के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यहाँ इसका उल्लेख संविधान में नहीं बल्कि सदन और संसदीय कानून के नियमों में है। ऑप्शन दो, संसद में हर राजनीतिक दल चाहे सत्तासीन हो या विपक्ष अपना व्हिप होता है। कौन सा कथन सही है? तो आप बहुत बार न्यूज में सुनते होंगे व्हिप जारी किया गया, दलों द्वारा व्हिप जारी किए किया गया। व्हिप का मतलब सिंपल जो है, व्हिप का मतलब जो है हर पार्टी में एक सदस्य होता है, एक पार्टी अपना व्हिप जारी करती है, यानी सभी सदस्यों को उपस्थित होना अनिवार्य होता है। तो इसमें जो ये बात की गई है संविधान में नहीं बल्कि संसद और संसदीय कानून के नियम में है, ये बात बिल्कुल गलत है। ये एक पारंपरिक है, न कहीं पर उल्लेख नहीं किया गया व्हिप के बारे में, ठीक है। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो सही, यानी केवल संसद में प्रत्येक राजनीतिक दल चाहे सत्तारूढ़ का हो विपक्षी हो अपना नेता रखता है, जिसे राजनीतिक दल के प्रमुख सहायक नेता के रूप में नियुक्त किया जाता है। उस पार्टी पर उस पर पार्टी के सदस्यों की बड़ी संख्या में उपस्थित सुनिश्चित करने के लिए पार्टी के पक्ष में अपना समर्थन हासिल करने के लिए जिम्मेदारी होती है। तो वो नेता क्या करता है, सभी सदस्यों को उपस्थित रहने के लिए व्हिप जारी करता है, बुलावा भेजता है, कंपलसरी कर देता है, आना जरूरी है, ठीक है। तो इसे कहते हैं व्हिप। तो इसमें जो है ऑप्शन बी जो है सही होगा।
Question number seventy two, seventy two में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ऑप्शन एक, संसद अकेले ही अतिरिक्त क्षेत्रीय विधान बना सकती है। ऑप्शन दो, राज्य विधानमंडल द्वारा बनाए गए कानून किसी भी परिस्थिति में राज्य के बाहर लागू नहीं हो, होते हैं। कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक की बात करें तो संसद अकेले ही अतिरिक्त क्षेत्रीय विधान कानून बना सकती है, ये बात बिल्कुल सही है। संसद का कानून भारतीय नागरिकों और बाकी दुनिया में उनकी संपत्ति पर लागू होगा, तो इस प्रकार ऑप्शन एक सही है। ऑप्शन दो जो है गलत है, यानी राज्य विधायिका पूरे या राज्य के किसी भी हिस्से के लिए कानून बना सकती है। ठीक है, राज्य विधायिका द्वारा बनाए गए कानून क्षेत्र के बाहर लागू नहीं होंगे, ठीक है, यानी राज्य के अंदर ही लागू होंगे। तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन ए सही है। क्वेश्चन नंबर 73 की बात कर लें। 73 में क्या पूछा है? कुछ प्रस्ताव के बारे में दिया गया है, निंदा प्रस्ताव, ध्यान आकर्षण प्रस्ताव, कटौती प्रस्ताव, स्थगन प्रस्ताव। स्थगन को एडजर्नमेंट मोशन कहते हैं, कट मोशन, कॉलिंग अटेंशन। ठीक है, तो आपको बताना है कि जो सही प्रस्ताव का चयन करें जो ऊपर दिए गए कथनों का प्रतिनिधित्व करता हो, यानी जो कथन दिए गए उनके बारे में आपको इन चारों प्रस्ताव में से कौन से कथन का प्रतिनिधित्व कर रहा है। ऑप्शन एक देखेंगे, इसे संसद में तत्काल सार्वजनिक महत्व के एक निश्चित मामले पर सदन का ध्यान आकर्षित करने के लिए पेश किया जाता है। ऑप्शन दो, इस इसे संसद के 50 सदस्यों का समर्थन की आवश्यकता होती है। ऑप्शन तीन, राज्यसभा को इस उपकरण का उपयोग करने की अनुमति नहीं है। ऑप्शन फोर, इस पर चर्चा कम से कम दो घंटे तीस मिनट तक चलनी चाहिए। तो इसमें देखेंगे अगर बात करें तो इसमें जो स्थगन प्रस्ताव है यानी एडजर्नमेंट मोशन जो है उसकी बात कर रहा है, यानी इसे संसद में तत्काल सार्वजनिक महत्व के एक निश्चित मामले पर सदन में ध्यान आकर्षित करने के लिए पेश किया जाता है। ठीक है, और ध्यान रखना है राज्यसभा में एडजर्नमेंट मोशन इसका उपयोग की अनुमति नहीं है और इसमें एक से अधिक मामले शामिल नहीं होने चाहिए, तभी एडजर्नमेंट मोशन आता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 74 देख लेते हैं। 74 में क्या पूछा है? भारत की आकस्मिकता निधि यानी कंटिजेंसी फंड की बात कर रहा है। कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया के बारे में विचार करिए, सही उत्तर आपको बताना है। ऑप्शन एक, राष्ट्रपति संसद द्वारा इसकी अनुमति मिलने तक अप्रत्याशित व्यय को पूरा करने के लिए इसमें से अग्रिम राशि दे सकते हैं। ऑप्शन दो, इस निधि के रखरखाव राष्ट्रपति की ओर से कैबिनेट सचिव द्वारा किया जाता है। तो आपको बताना है कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया यानी आकस्मिकता निधि के बारे में आपको कौन सा कथन जो है सही है। तो अगर इसमें बात करेंगे भारत में संविधान के अनुच्छेद अनुच्छेद दो सौ सड़सठ में राज्य सरकार द्वारा आकस्मिक निधि का गठन किया गया है। यह कोष राष्ट्रपति के पास होता है। ठीक है, और आकस्मिक निधि नगद या अन्य संपत्ति है जो अप्रत्याशित व्यय से निपटने के लिए आरक्षित है। राष्ट्रपति संसद द्वारा इसके प्राधिकरण के लंबित अप्रत्याशित व्यय को पूरा करने के लिए इसमें से अग्रिम राशि दे सकता है। तो ऑप्शन एक जो है सही हो जाएगा। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो जो है गलत है, यानी इस निधि की रखरखाव राष्ट्रपति की ओर से कैबिनेट सचिव द्वारा किया जाता है। एक सेकंड, इसमें ऑप्शन एक जो है सही है। और ऑप्शन दो की बात करें तो इस निधि का रखरखाव राष्ट्रपति की ओर से कैबिनेट सचिव द्वारा किया जाता है, ये बात जो है सही है। ठीक है, तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन सी जो है सही होगा। Question number seventy five, seventy five में राज्यसभा के पास अनन्य या विशेष शक्ति है। ऑप्शन एक, लोकसभा भंग नहीं होने पर राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा को मंजूरी। ऑप्शन बी, राज्यों के निर्माण और उन्मूलन। ऑप्शन सी, उपराष्ट्रपति का चुनाव। ऑप्शन डी, राज्य सूची के किसी मामले पर कानून बनाने के संसद को अधिकृत करने के। तो इसमें देखेंगे तो इसमें जो राज्यसभा की अनन्य और विशेष शक्ति की बात कर रहा है तो राज्य सूची के किसी विषय पर कानून बनाने के लिए संसद को आ, संसद को अधिकृत करना ये राज्यसभा की अनन्य शक्ति है। और बाकी उपराष्ट्रपति के चुनाव की बात करें, ये इसलिए गलत है क्योंकि उपराष्ट्रपति के चुनाव में संसद के दोनों निर्वाचित और मनोनीत सदस्य भाग लेते हैं, इसलिए राज्यसभा के पास कोई स्पेशल शक्ति नहीं है। ऑप्शन बी की बात करें तो राज्यों के निर्माण उन्मूलन में तो राज्यसभा के पास राज्य के निर्माण उन्मूलन के लिए कोई विशेष शक्ति नहीं है क्योंकि संसद के किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है। ठीक है, और अगर बात करें लोकसभा भंग राष्ट्रीय आपातकाल की बात करें तो राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा को संसद के दोनों सदनों द्वारा इसके जारी होने की तारीख के एक महीने के भीतर अनुमोदित किया जाना चाहिए। लेकिन अगर आपातकाल की घोषणा के समय उस समय जारी की जाती है जब लोकसभा भंग कर दिया गया हो तो लोकसभा का विघटन एक महीने की अवधि के दौरान उद्घोषणा को मंजूरी बिना मंजूरी दिए बिना होता है, तब उद्घोषणा लोकसभा की पहली बैठक से उसके पुनर्गठन के बाद तीस दिनों तक जीवित रहती है, बशर्ते कि इस बीच राज्यसभा ने इस मंजूरी को इसी मंजूरी दे दी हो। इसलिए राष्ट्रीय आपात के लिए राज्यसभा के पास कोई स्पेसिफिक शक्ति नहीं है। तो इसको मिलाकर इसमें ऑप्शन डी जो है सही है।
सेवेंटी सिक्स की बात करें तो आपको बता निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। ऑप्शन एक, संवैधानिक प्रतिमानों के तहत क्षेत्रीय जोनल काउंसिल की स्थापना की गई है। ऑप्शन दो, नए ढांचे के तहत प्रधानमंत्री सभी क्षेत्रीय काउंसिल का अध्यक्ष होता है। ऑप्शन डी राजस्थान पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद में शामिल है। तो अभी जोनल काउंसिल के बारे में अभी हमने चर्चा की थी कि यह एक वैधानिक निकाय है, ये आपके दिमाग में बैठ ही गया होगा। तो ऑप्शन एक जो है गलत है, तो ऑप्शन एक गलत है, ऑप्शन ए भी गलत, बी भी गलत। और इसके अलावा ऑप्शन दो की बात करें तो होम मिनिस्टर के ध्यान रखिएगा, पांच क्षेत्रीय काउंसिल है जोनल काउंसिल, और उसका सामान्य अध्यक्ष कौन होता है? होम मिनिस्टर होता है, प्रधानमंत्री नहीं होता, ये भी गलत, ठीक है। तो इस प्रकार देखेंगे ऑप्शन तीन की बात करेंगे तो ऑप्शन तीन भी गलत। राजस्थान जो है वो नॉर्थ जोनल काउंसिल में आता है, ना कि पश्चिमी जोनल काउंसिल में, तो तीन भी गलत। यानी इसमें देखेंगे कौन सा सही है, ऑप्शन डी होगा। ऑप्शन डी जो हो, होगा नाइदर वन नॉट टू और थ्री, यानी तीनों गलत है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन की बात करते हैं। सेवेंटी सेवन में दिया है अनुच्छेद दिया है, मुख्य विशेषता दी गई। अनुच्छेद नौ में एकल नागरिकता, अनुच्छेद सत्ताईस में धर्मनिरपेक्ष राज्य, और अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, और अनुच्छेद तीन सौ तिरपन में एकात्मक पूर्वाग्रह यूनिटरी बायस। आपको बताना है सही कौन सा युग्म सुमेलित है। अनुच्छेद नौ में क्या प्रावधान है? किसी विदेशी राज्य की नागरिकता स्वेच्छा से प्राप्त करने वाले व्यक्ति भारत के नागरिक नहीं होंगे। इस प्रकार संविधान की एकल नागरिकता का प्रावधान को दर्शाता है, ठीक है। तो ये इस हिसाब से बिल्कुल सही है। ऑप्शन दो की बात करें, अनुच्छेद सत्ताईस में क्या बात किया गया है? किसी विशेष धर्म के प्रचार के लिए करों के भुगतान के रूप में स्वतंत्रता है, स्वतंत्रता प्रदान की गई है, ठीक है। या राज्य को एक धर्म का पक्ष लेने, संरक्षण देने, समर्थन करने से रोकता है, तो यह संविधान धर्मनिरपेक्ष चरित्र को दर्शाता है, यानी धर्मनिरपेक्ष राज्य को दर्शाता है। इस प्रकार आप ये भी सही है। तीन सौ पंद्रह की बात करें, तीन सौ पंद्रह जो है गलत है। तीन सौ पंद्रह में ध्यान आपको ध्यान होगा कि संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान करता है। इस प्रकार संविधान में स्वतंत्र निकायों के प्रावधान को दर्शाता है, ठीक है। और जो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छब्बीस में कहा गया है, मतलब तीन सौ छब्बीस में बताया गया। ऑप्शन चार की बात करें, ऑप्शन चार जो है सुमेलित है। तो इस पर, इस प्रकार एक दो चार, एक दो चार ऑप्शन बी में है, ऑप्शन बी सुमेलित है।
सेवेंटी एट की बात करें तो इसमें सही उत्तर आपको बताना है। संविधान संसद को वित्त आयोग के सदस्यों की योग्यता और उसके चयन के तरीकों को निर्धारित करने के लिए अधिकृत करता है। तदनुसार संसद ने आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की योग्यता निर्दिष्ट की है। आयोग के चार सदस्यों को निम्नलिखित में से किससे चुना जाना चाहिए? ऑप्शन एक, सार्वजनिक मामलों के अनुभव रखने वाले व्यक्ति। ऑप्शन दो, सरकार के वित्त और खातों के विशेषज्ञ ज्ञान रखने वाले व्यक्ति। ऑप्शन तीन, वित्तीय मामलों प्रशासन के व्यापक अनुभव वाला व्यक्ति। ऑप्शन फोर, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश। तो आपको बताना है इन चारों में से फाइनेंस कमीशन के संबंध में कौन कौन सी जो है ऑप्शन जो है सही है। अगर ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन एक गलत है। अध्यक्ष को सार्वजनिक मामलों के अनुभव रखने वाला व्यक्ति होना चाहिए, यह आयोग के अध्यक्ष के लिए एक मानदंड है। ठीक है, तो इसमें लिखा है आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की निर्दिष्ट योग्यता आयोग के चार सदस्यों को निम्नलिखित में से किससे किससे चुना जाना चाहिए। तो ये अध्यक्ष की बात कर रहा है। ठीक है, आपको बताना है आयोग के चार सदस्यों को निम्नलिखित में किसमें चुना। अगर अध्यक्ष की बात किया होता तो ऑप्शन एक सही जो है सही होता है। इसमें बात कर रहा है आयोग के चार सदस्यों को निम्नलिखित में किससे चुना, ये तो अध्यक्ष की बात है, इसलिए ये गलत हो जाएगा। और इसके अलावा दो तीन चार, दो तीन चार बिल्कुल सही है, यानी ऑप्शन सी जो है सही है। तो हमेशा कीवर्ड आपको ध्यान रखना है और थोड़ा सा ठहर के क्वेश्चन को सॉल्व करना है। 79 की बात करें, राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण यानी नालसा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक, यह एक विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी के तहत स्थापित सांविधिक निकाय है। ऑप्शन दो, वैकल्पिक विवाद समाधान सिस्टम को मजबूत बनाना इसके मुख्य कार्यों में से एक है। ऑप्शन तीन, कस्टडी वाला व्यक्ति और औद्योगिक कामगार नालसा के अंतर्गत मुक्त विधिक सेवा पात्र नहीं है। ऑप्शन चार, न्याय विभाग और व्यय विभाग के इस के सचिव इसके पदेन सदस्य होते हैं। तो नालसा का फुल फॉर्म हिंदी में लिखा गया है, इंग्लिश में आपको भी ध्यान रखना है, नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी। ठीक है, यह एक सांविधिक निकाय है। ठीक है, और इसका गठन उन्नीस सौ सत्तासी के अंतर्गत जो है जो एक्ट के अंतर्गत किया गया था। और यह समाज में हाशिए पर स्थित वंचित वर्गों को मुफ्त समावेशी निष्पक्ष न्याय उपलब्ध करवाने हेतु इसका गठन किया गया था। ऑप्शन एक जो है सही है, यानी देखिए ऑप्शन बी में ऑप्शन एक नहीं है, इसको एलिमिनेट कर दीजिए। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो भी सही है, यानी लोक अदालतों और न्याय वैकल्पिक विवाद समाधान सिस्टम को सुदृढ़ बनाना नालसा का प्रमुख कार्य है। ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन जो है गलत है, यानी महिलाएं, बच्चे, अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजाति के सदस्य, औद्योगिक कामगार, विकलांग व्यक्ति, हिरासत में रखे गए व्यक्ति, आपदा पीड़ित, तस्करी के शिकार और एक लाख से कम वार्षिक आय वाले लोग नालसा के अंतर्गत विधिक सुरक्षा के हकदार हैं। इस प्रकार इसमें लिखा है नहीं है, इस प्रकार ये गलत हो जाएगा। ऑप्शन चार की बात करें, ऑप्शन चार सही है, तो एक दो चार सही, एक दो चार ऑप्शन एक में है। क्वेश्चन नंबर एट्टी की बात करते हैं। एट्टी में क्या पूछा है, इसमें आपको पूछा है ग्राम न्यायालय के बारे में पूछा है। तो ग्राम न्यायालय के संदर्भ में आपको सही उत्तर आपको चूज करना। ऑप्शन एक, यह सावधिक मोबाइल न्यायालय होते हैं जिनकी स्थापना गरीब और वंचित लोगों को विधिक सहायता प्रदान करने के लिए की जाती है। ऑप्शन दो, इनकी स्थापना राज्य के उच्च न्यायालय की सलाह पर संबंधित राज्य के राज्यपाल द्वारा की जाती है। तो अगर ऑप्शन ए की बात करें तो ये बात बिल्कुल सही है। स्थानीय स्तर पर न्याय प्रदान करने के लिए ग्राम न्यायालय का कॉन्सेप्ट आया था, ठीक है, और ग्राम न्यायालय अधिनियम 2008 के अंतर्गत किया गया था ग्राम न्यायालय। यह एक मोबाइल न्यायालय की तरह होता है, ठीक है। विधि आयोग के दिशा निर्देश पर स्थापित यह संस्थाएं गरीब गरीबों लोगों को तीव्र और मुफ्त न्याय प्रदान करती हैं। ऑप्शन दो की बात करें, ग्राम न्यायालयों की स्थापना राज्य के उच्च न्यायालय की सलाह पर राज्य सरकार द्वारा की जाती है, ठीक है, राज्यपाल द्वारा नहीं। तो इस प्रकार ऑप्शन दो गलत है, तो इस इसमें ऑप्शन ए सही होगा। तो दोस्तों एक कोशिश करिएगा, हम्बली रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा देखिए, तीस ही मिनट का वीडियो है, ठीक है, वन पॉइंट टू फाइव पे देख लीजिए, लेकिन पूरा क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए। हो सकता है आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट हो जो ना क्लियर हो, क्वेश्चन सॉल्व करने से क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि मॉक टेस्ट का एक ही फ़ायदा है कि आपके क्वेश्चन में जो आपके कॉन्सेप्ट वो क्लियर हो जाएंगे, रिवीजन हो जाएगा और जो है आपको क्वेश्चन कैसे अटेम्प्ट करना ये पता चल जाएगा। Thanks for watching. इसकी पीडीएफ हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगा। अगर आपको टेस्ट पसंद आता हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं। डेली तीन बजे आपको टेस्ट मिल जाएगा और इसके पैरेलल ही फुल टेस्ट भी चलेगा, ठीक है, फुल टेस्ट चलेगा और सात सौ क्वेश्चन सॉल्व करवाए जाएंगे, ठीक है, फुल टेस्ट के। फुल टेस्ट ये इस टेस्ट से अलग है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट टेस्ट में।